Preparing for your CLAT examination, but मैं आपको बता दूं कि कई बच्चे ऐसी कुछ गलतियां कर जाते हैं जो कि बहुत सारी पढ़ाई करने के बावजूद उनको उनकी एनएलयू की सीट तक पहुंचने से रोक देता है। जी हाँ guys and girls, today we will be discussing all of those things which, or rather all of those mistakes which can cost you your NLU seat. तो इसीलिए अगर आप भी इनमें से एक गलती कर रहे हो या एक से अधिक गलती कर रहे हो, चूंकि अभी आपके एग्जामिनेशन में टाइम है, आई वुड ऑलवेज सजेस्ट कि please take a pause, try and analyse कि क्या आप इन चीजों में से कुछ चीज या कुछ मिस्टेक तो नहीं कर रहे हैं, एंड इफ इन केस कर रहे हैं तो जल्द से जल्द उसको ठीक करिए ताकि आप लास्ट में, वो कहते हैं ना, अब पछताए क्या होत है जब चिड़िया चुग गई खेत, तो वैसी सिचुएशन आपके लिए ना आ जाए। इसीलिए I am standing over here in front of you guys with the motive कि आपको सही राह तक जो है वो पहुंचाया जा सके। तो अगर अभी तक आपने यहां पर दिए हुए लाइक बटन को क्लिक नहीं किया है, please to hit that like button. At the same time if in case आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कमाल करते हो यार, आपके CLAT एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन में इंडिया का बेस्ट प्लेटफॉर्म आपकी आंखों के सामने है। एंड अगर अभी भी आप उसका मुंह, उससे अपना मुंह मोड़ रहे हो, देन डेफिनेटली आप गलती कर रहे हो। जी हाँ गाइज एंड गर्ल्स, चलिए करते हैं शुरुआत सीइंग और rather focusing on the very first mistake. The very first mistake and the biggest mistake that I have been quoting again and again is not knowing the examination. जब मैं कहता हूं कि एग्जामिनेशन के बारे में आपको नहीं पता है, बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज के द्वारा ये एग्जाम करवाया जाता है, सर ये दिसंबर के मंथ में हो जाता है अगले साल के लिए, इसलिए हम इसको जो है अगले साल के टाइटल या अगले साल के ईयर के साथ लगाकर कहते हैं। ये वो चीजें नहीं है about what I am talking. Rather मैं जब बात करता हूं कि आपको एग्जामिनेशन के बारे में पता होना चाहिए, by that I mean you should have visited the website of Consortium of NLUs. वहां पर जाने के बाद आपने सिलेबस को खोला हो और सिलेबस को खोलने के बाद एक एक वर्ड पे फोकस किया हो। सिलेबस आपको बाय हार्ट रट जाना चाहिए कि उसमें क्या चीजें दी गई हैं, आपसे क्या एक्सपेक्ट किया जाता है, वो सब कुछ आपको कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज की वेबसाइट पे मिल जाएगा। इसीलिए the very first step that you should be doing is कि आपको अपने सिलेबस को बहुत डिटेल में पढ़ना है। इसके बाद जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होती है वो होती है पीवाईक्यूज को जानना। जी हाँ, जब हम बात करते हैं पीवाईक्यूज की, डेफिनेटली हम यहां पर बात नहीं कर रहे हैं कि आप 2008 से लेके आज तक के सारे पेपर्स को देखिए। I know that is not practically possible, specially with the full time school that you guys are doing.
बट आपसे एटलीस्ट मैं इतना तो एक्सपेक्ट कर सकता हूं कि 2020 से लेकर 2024 तक पांच पेपर्स जो हैं वो हो चुके हैं। पांच साल के पांच पेपर्स को अगर आप देख लेते हो guys and girls, you will get to see कि कैसे एग्जामिनेशन में अब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आपको किस प्रकार से अपनी तैयारी में उनको इनकॉर्पोरेट करना है। समझ में आ रहा है? क्योंकि आज भी मैं देखता हूं बच्चे जब half way down the line पहुंच जाते हैं और मैं जब उनको कुछ पैसेजेस करवाता हूं लीगल रीजनिंग के या फिर जनरल नॉलेज के या फिर current affairs के, तो उनका हमेशा ये कहना होता है सर CLAT में ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे। तो उस समय मुझे ये बहुत हैरानी होती है जान के कि इन्होंने अभी तक पेपर को देखा ही नहीं है कभी, तो उनको पता कैसे चलेगा कि आखिर एग्जामिनेशन में क्या चीज आने वाली है और क्या चीज नहीं आने वाली है। इसीलिए सपोज करिए आपको गहरे अंधेरे जंगल में रात को छोड़ दिया जाए और जब आप अंधेरे जंगल में हैं, आपको लाइट का सोर्स नहीं है, आपको ये नहीं पता है मुझे कहां जाना है, किस साइड किस डायरेक्शन में निकलना है। वैसे ही ये CLAT का एग्जामिनेशन है एंड ये जो PYQs और syllabus होते हैं ये आपके हाथ में दी गई मशाल की तरह है जो आपको रोशनी देंगे जंगल में, और साथ ही साथ एक मैप की तरह है जो आपको डायरेक्शन बताएंगे कि कैसे इस जंगल से निकलना है। इसीलिए my personal suggestion to everybody would be, please stop your preparation wherever you are and first please take a look at the syllabus and the PYQs, because this is the step number one that should have been done by you till now. If still you haven't done it, please go and do it. ठीक है, चलिए अब इसके बाद आते हैं सेकंड, सेकंड सबसे बड़ी मिस्टेक, टाइम मैनेज नहीं करना। टाइम मैनेज दो जगहों पर, एक तो यस जब आप एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो और दूसरा जब आप एग्जामिनेशन देने जाते हो यानी एग्जामिनेशन हॉल के अंदर। इन दोनों ही जगहों पर poor time management is something जो कि आपको नुकसान दे सकता है। क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, स्कूल से आने के बाद आपके पास चुनिंदा कुछ पांच से छह घंटे ही प्रोडक्टिव होते हैं जब आप पढ़ाई कर सकते हैं। बट बच्चे क्या करते हैं, दे प्रेफर कि यार थोड़ा सा रील्स देख लेते हैं थोड़ी देर, या फिर हम एक काम करते हैं हम थोड़ी देर बीजीएमआई खेल लेते हैं, या फिर हम थोड़ी देर यूट्यूब शॉर्ट्स देख लेते हैं। एंड फिर ये चीजें देखते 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 एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे निकल जाते हैं। फिर वो सोचते हैं ठीक है यार आज का दिन तो ऐसे ही चला गया, let me do one thing, मैं कल से पढ़ाई शुरू करूंगा। तो इस तरीके से अगर आप अपने टाइम की अकाउंटेबिलिटी नहीं ले रहे हो, उसको मैनेज नहीं कर रहे हो कि anyhow I have to study for these two three hours, तब तक सर आप अपने लिए गड्ढे खोद रहे हो।
And same is the thing जो कि एग्जामिनेशन हॉल के अंदर भी होगा। इसीलिए द सजेशन इज अभी से अपने अंदर टाइम मैनेजमेंट की जो यहाँ पर वैल्यूज हैं उनको इनकलकेट करिए, उसके लिए अभी से प्रैक्टिस शुरू करिए, अभी से अपने ब्रेन को ट्रेन करिए, because it is more important to brain your train rather than to train your body, क्योंकि ब्रेन ट्रेन होगा तो बॉडी को आप कभी भी ट्रेन कर सकते हो। ठीक है, चलिए let's move ahead to the next big mistake, and that is neglecting the mock test. Neglecting the mock test and the practice papers. बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो एग्जामिनेशन के दिन वाले तक कभी उन्होंने कोई भी मॉक टेस्ट नहीं दिया होता है, उन्होंने कोई भी क्विजेस नहीं लगाए होते हैं। सर एंड मैम, जब हम किसी मॉक टेस्ट या क्विज की बात कर रहे होते हैं, इनके टू, टू पर्सपेक्टिव्स होते हैं, दो पहलू होते हैं। पहला पहलू होता है लर्निंग। लर्निंग का मतलब आपने जितनी भी चीजें पढ़ी, जितनी भी चीजें सीखी, उन सभी को आपने वहाँ पर लर्न भी किया, टेस्ट भी किया। ये दोनों चीजें आपको करना है। यानी केवल ऐसा नहीं है कि मैंने जि-, जब भी कभी मॉक टेस्ट देने गया तो मैं सिर्फ टेस्ट कर रहा हूं कि अच्छा मैंने ये पढ़ा था, ये सही हुआ या नहीं हुआ। सर एंड मैम, मैंने पहले लर्निंग इसलिए बोला क्योंकि मैं चाहता हूं आप इस चीज को रियलाइज करें that learning is something which is again very important. And ये मॉक पेपर्स आपको सिखाते हैं कि कैसे आपकी तैयारी में गैप रह चुके हैं, उनको कैसे फिल किया जाए, कुछ ऐसे टॉपिक्स जो आपने कवर नहीं किए उनको कैसे कवर किया जाए। एट द सेम टाइम आपको यह भी सिखाते हैं कि इसको टाइम मैनेज कैसे किया जाए, किस सेक्शन में कितना समय दिया जाए। ये वो सारी चीजें हैं जो आपको ये मॉक पेपर सिखा सकते हैं। इसीलिए मॉक्स को प्लीज कभी भी ऐसे मत सोच के दीजिएगा कि ये सिर्फ टेस्टिंग के लिए, अरे मेरे नंबर कम आ गए हैं, डेफिनेटली मैंने प्रिपरेशन नहीं करी है, मैं अब डीमोरलाइज हो जाऊँ। नहीं, क्योंकि यहाँ पर टू वे पर्सपेक्टिव है एग्जामिनेशन का। एक टेस्टिंग तो है ही है, बट दूसरा साथ में लर्निंग भी है। तो लर्निंग पे हमें ज्यादा फोकस करना है, टेस्टिंग तो जो है वो आपकी फिर भी होती रहेगी। इसके बाद जो दूसरी मिस्टेक आती है, यस, current affairs. एग्जामिनेशन के एक महीने पहले बच्चे आएँगे, भैया क्या एग्जामिनेशन के लिए आठ मंथ्स का current affairs कंप्लीट रहेगा, सफिशिएंट रहेगा, या छह महीने का सफिशिएंट रहेगा, या भैया केवल तीन महीने का कर लें चलेगा? अरे क्यों आप इतना समय व्यतीत कर रहे हो, व्यर्थ कर रहे हो? अभी से प्रिपरेशन करो। You should be in a habit जहाँ आप न्यूज़पेपर्स को डेली पढ़ रहे हो, not for current affairs but developing the aptitude, जहाँ पर आप जनरल नॉलेज को रोज पढ़ रहे हो, हिस्ट्री को रोज पढ़ रहे हो, साथ ही साथ आप जो current affairs की मैगजीन्स कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के द्वारा बनाई जाती हैं Specifically for your examination, आप उसको भी कर रहे हो। जी हाँ, ये वो सारी चीजें हैं जो आपके लिए करना इंपॉर्टेंट हो जाती है गाइज एंड गर्ल्स। एंड अगर आपने ये अभी तक नहीं करी है, ट्रस्ट मी, आप अपने लिए गड्ढा खोद रहे हो, क्योंकि लास्ट में फिर वो जो इतना इतना आपको थोड़ा थोड़ा करना था वो एकदम से बहुत सारा current affairs, बहुत सारा जनरल नॉलेज आता है एंड then फिर वहां पर आप खराब प्रदर्शन करते हैं, जिसकी वजह से आप अपना एग्जामिनेशन जो है वो स्पॉइल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इसके अलावा over relying over the coaching institutes, yes this is something जो मैं बोलूंगा तो बहुत सारे लोग इससे बुरा भी मान सकते हैं, but this is the truth. ये आपको रियलाइज करना होगा कि अगर केवल और केवल कोचिंग इंस्टीट्यूट से एग्जाम निकल रहा होता, हिंदुस्तान में ना जाने कितने लोग हैं जो अपने बच्चों को best of the best coaching institutes Unacademy में लाकर बिठा देते और बोलते कि लो मेरे बच्चे का तो सिलेक्शन हो ही जाएगा। सर ऐसा नहीं है। कोचिंग इंस्टीट्यूट आपको 60% काम करके देंगे और मैक्सिमम 70% काम करके देंगे, बट उसके बाद बचा हुआ जो 30% काम है वो आपको खुद करना पड़ेगा। अगर कोचिंग में आपको मैथ्स का कोई कॉन्सेप्ट सिखाया गया है, आपको उसको बार-बार प्रैक्टिस करना होगा। अगर कुछ current affairs पढ़ाया गया है, आपको उसको बार-बार रिवाइज करना होगा। अगर लीगल का कुछ सब्जेक्ट मैटर बताया है, उसको आपको बार-बार उसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। ये वो चीजें हैं, मॉक देना पड़ेगा। ये वो चीजें हैं which you will be required to take as a step, and जितनी बार आप स्टेप लोगे उतना क्लोज आप अपने एग्जामिनेशन की सक्सेस की तरफ जाओगे। So please do make sure that you are not doing these mistakes. इसके अलावा यस, करत करत अभ्यास जड़मति हो तो सुजान, बट लोगों को ये चीज समझ में ही नहीं आती है कि अगर एक रस्सी भी होती है जो कितनी नाजुक होती है, वो भी अगर पत्थर पे रगड़ती है बार-बार तो पत्थर को बीच में से काट सकती है। ये हम सभी ने पढ़ा है बचपन में हमारी हिंदी की कहानियों में, फिर उसको हम अभी क्यों नहीं याद करते? अगर मैं आज भी बोलूं जॉनी जॉनी, आप बोलोगे yes papa. I will say eating sugar, you will say no papa. Why? क्योंकि हमने बचपन में इसको इतनी बार रिवाइज किया है। हमारे माता-पिता कोई भी रिश्तेदार आ जाए, बेटा खड़े होकर पोएम सुनाइए अंकल को, हमें इतना ज्यादा जो है यहां पर कहा जाता था कि अब वो हमारी रगों में बस गया है। वैसे ही जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो उसके मल्टीपल रिविजन्स करिए, मल्टीपल रिविजन्स करिए। जितने ज्यादा आप रिवीजन करेंगे उतना बेहतर ये आपके लिए होने वाला है।
क्योंकि अल्टीमेटली यही रिविजन्स आपके एग्जामिनेशन में काम आएंगे। एंड when I से रिवाइज, आपको किस टेक्निक का उपयोग करना है? You should use recall technique. ऐसा नहीं कि आपने किताब खोली, आप देख रहे हैं सामने, हाँ ये ये चीजें लिखी हुई है तो मेरे को बनती हैं, ऐसे नहीं। किताब बंद करिए, टॉपिक को याद करिए, मैंने उसमें ये ये पढ़ रखा है, उसको रिकॉल करो, उसका जवाब दो, फिर बुक खोलो, देखो कौन से वो पॉइंट्स हैं जो मैंने मिस किए हैं, उनको दोबारा से ग्रास्प करो, फिर बंद करो, फिर उसको रिकॉल करो। So this recall technique is something which will definitely help you ace the examination. इसके अलावा yes, ignoring the weak areas. Sir मेरा क्वांट खराब है, मेरे से नहीं होता क्वांट, ये मैं सुन सुन के थक चुका हूं, है ना क्वांट खराब, एक्सेप्ट कर लिया ना उसको। अब उसको सुधारने के लिए आप क्या कर रहे हो? आपके पास सात से आठ महीने का स्ट्रेच है और एग्जामिनेशन में क्या आएगा? परसेंटेज, एवरेज, रेशो प्रपोर्शन या फिर आपका प्रॉफिट एंड लॉस, बस ये बेसिक चार चीजें ही तो आ रही हैं। तो फिर क्या है सर जो हमें करना चाहिए? अभी से प्रैक्टिस करो, अभी से अपने वीक एरिया को अपना स्ट्रॉन्ग एरिया बनाओ। अगर आपको पता है कि आपका एक एरिया वीक एरिया है, that is a blessing for you, because a lot of people are there who are not even ready to accept the fact कि ये उनका वीक एरिया है। But since you have that opportunity, sir and ma'am, try and improve it, it is definitely going to help you, right? चलिए, इसके अलावा yes, only and only the knowledge will not help you clear the examination. This is something which you should be knowing, because the CLAT examination is not only knowledge intensive examination, but rather it is also an aptitude based examination, which means कि आपको यहां पर अपना aptitude develop करना पड़ेगा, आपको यहां पर अपनी reading and comprehending skills को improve करना पड़ेगा, आपको यहां पर अपना क्रिटिकल थिंकिंग माइंड एक्टिवेट करना पड़ेगा। इसीलिए कहा जाता है रोज न्यूज़पेपर पढ़िए। न्यूज़पेपर में बच्चे क्या करते हैं, हेडिंग पढ़ लिए, अरे वाह सर हम इतने ज्यादा इंटेलिजेंट बन गए हैं कि हम क्या बताएं। Sir and ma'am, that is not something you were supposed to read, but rather you should read the editorials. You should know how a critical mind is applied over things. अगर कहीं पर कहा गया है कि मोदी जी ने जाकर जो है आ, आ, फ्रांस के साथ ये ये पैक्ट साइन किए, तो आपको केवल इतना नहीं समझना है कि हमारे प्रधानमंत्री गए और उन्होंने पैक्ट साइन किए, बल्कि आपको उसके पीछे की पूरी अंडरस्टैंडिंग स्टैब्लिश करनी है कि वो जो पैक्ट है उसके साइन होने से क्या होगा और क्या नहीं होगा। या फिर अगर ऐसा बोला जा रहा है कि मोदी जी ने 80 करोड़ भारतीयों को अनाज फ्री में दिया है, तो आपको उसके पीछे अपना क्रिटिकल माइंड स्टैब्लिश करना होगा कि आखिर ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी कि केवल 80 करोड़ लोगों को हम केवल राशन ही दे रहे हैं। क्या सचमुच आज भी इंडिया इतना पीछे है कि हमारे इंडिया में लोगों को बेसिक नीड ऑफ लाइफ नहीं मिल पा रही है। इस प्रकार से जब आप क्रिटिकल थिंकिंग स्टैब्लिश करोगे, that is something which will help you clear the examination, because यही चीजें आपके लॉजिकल रीजनिंग सेक्शन में, इंग्लिश सेक्शन में, लीगल सेक्शन में, हर तरफ आपको यही चीजें देखने को मिलेंगी। So if in case they are saying कि सरोगेसी इंडिया में केवल अल्ट्रुस्टिक वे में ही अलाउड है, तो इसका मतलब हुआ सर मतलब कमर्शियल वे में ये मना है, बैंड है। Now your brain should ask you why is it banned, ऐसा क्यों है कि आखिर ये बैन है, उसके क्या इंप्लीकेशंस है। अगर हम यहां पर केवल और केवल अल्ट्रुस्टिक कर रहे हैं, कमर्शियल को बैन कर रहे हैं, तो उसके क्या डिसएडवांटेजेस हैं। ये सभी चीजें एक दिन में नहीं होंगी सर एंड मैम। इसके लिए आपको अपना एप्टीट्यूड जो है, एनालिटिकल स्किल्स जो है, ये डेवलप करने पड़ेंगे, है ना। इसीलिए कहता हूं एक साइड रहकर मत सोचो, दोनों तरफ से सोचना सीखो, क्योंकि अगर मैं यहां पर छह लिख देता हूं, आपको यहां से छह दिखेगा, लेकिन एक व्यक्ति जो यहां से इसको देख रहा है उसको यही चीज कुछ इस प्रकार से दिख रही होगी, यानी नाइन दिख रहा होगा। So it is all about the perspective कि आप किस जगह से आ रहे हो, आपने कितनी दुनिया देखी है और अब आपको क्या बताया जा रहा है, केवल उसके बेसिस पे ही इंसान अपना पर्सपेक्टिव बनाता है। एंड इसी चीज को ब्रेक करना है by doing something which is known as developing the analytical mind. ये एनालिटिकल माइंड बहुत इंपॉर्टेंट है एज एन एडवोकेट, क्योंकि आपको बताता है कि जब दुनिया आपके सामने सारे रास्ते बंद कर दे तो एक एडवोकेट ही होता है जो सवाल पूछता है कि आखिर ये दरवाजा मेरे लिए ही क्यों बंद है और दूसरी चीज इसको मैं कैसे खोल सकता हूं, नॉट लाइक कि कुछ तो कारण होगा जो बंद किया है। नहीं, स्टार्ट क्वेश्चनिंग। जी गाइज एंड गर्ल्स, इसके अलावा यस, ये दोनों ही चीजें ऐसी हैं जिनमें बहुत ही फाइन डिफरेंस है, over confidence and lack of confidence, इनके बीच में बहुत छोटी सी एक डिफरेंस है, लेकिन बच्चे जो है बहुत दिक्कत में पड़ जाते हैं। आपको कॉन्फिडेंट रहना है, यस, बट ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है कि अरे since I am from a school जो कि क्रिश्चियन स्कूल था, मिशनरी स्कूल था, my English is very good, so I do not need to prepare for my English section, I do not need to prepare for the legal section because I had legal studies in my class eleventh और क्लास ट्वेल्थ। सर ऐसा ओवर कॉन्फिडेंस मत लगेगा। Whatever is the need of the examination, whatever is the demand of the examination, make sure that you are fulfilling every single thing. उसके लिए फिर चाहे कुछ भी करना पड़ रहा है आप कर रहे हो। लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, हर किसी को सेल्फ डाउट आता है। एक टॉपर है उसको भी कभी नहीं पता था कि क्या वो कभी फर्स्ट आ पाएगा, बट वो आता है। वो तभी आता है जब वो अपने अंदर थोड़ा कॉन्फिडेंस रखता है और ये जो बेसिक चीजें हैं एग्जामिनेशन की नीड, एग्जामिनेशन की डिमांड को जो जो चीजें फुलफिल कर सकती हैं वो उनको करता है, तो डेफिनेटली उसको जो है यहां पर रिजल्ट ही मिलेगा। एंड लास्ट but not the least, yes, this is a longer process. ऐसा नहीं है कि आपने एक रात में पढ़ा और अगले दिन जाकर आप एग्जाम दे आए। ऐसा नहीं है कि आपने एक हफ्ते में पढ़ा और अगले दिन आप एग्जाम देकर आ गए। This is a longer process. It will test your patience, it will test your time management skills, it will definitely test your analytical and critical reasoning things, but at the same time it will also test कि कैसे आप अपने काम को, अपनी पढ़ाई को, अपनी चीजों को मैनेज कर सकते हो अलोंग विथ योर हेल्थ। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं हर बच्चे को हर दिन 30 मिनट्स कुछ भी ऐसी फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए जिससे कि उसकी हार्ट रेट थोड़ा सा तेज होता है, चाहे वो कुछ भी हो सकता है। आप चाहो बैडमिंटन खेलो, साइकिलिंग करो, जिम जाओ, डांस क्लास ज्वाइन करो, जो करना है करो, आपका हार्ट रेट बढ़ना चाहिए, आपको स्वेटिंग होनी चाहिए। अब वो आप जैसे कर सकते हैं वो आप करिए। 30 मिनट्स आपको अपने आप को देना है। इसके अलावा sir and ma'am, if in case possible, try meditating. Meditation जो है वो डेफिनेटली आपको जितने भी हजारों थॉट्स आपके मन में आ रहे हैं उनको जो है सॉर्ट डाउन करके, सॉर्ट डाउन करके आपको जो है एक पर्टिकुलर लेवल पर शांति के साथ लाकर रख देगा, जिसकी मदद से आपका क्लियरर थॉट प्रोसेस होगा, क्लियरर माइंड होगा, पेशेंस आपके अंदर होगा, तो आप बेहतर जो है वो सोच पाएंगे। ठीक है, तो ये है वो सारी चीजें which I am pretty much sure कि आप में से अब कोई भी बच्चा नहीं करेगा। And at the same time अगर आप मेरे साथ अभी तक नहीं जुड़े हैं, आई एम टेलिंग यू आप जुड़ सकते हो by joining this Telegram channel, that is being Aditya Rai. If you have any question, any queries related to your CLAT preparation, I am there to help you out, I am there to assist you. इसके अलावा guys and girls, if in case आप अनअकैडमी के साथ जुड़ना चाहते हैं और अपनी तैयारी को बहुत अच्छे विंग्स देना चाहते हो, एक्यूरेट प्रिपरेशन करना चाहते हो कम समय में बिना एक्सपेरिमेंट किए हुए, then definitely Unacademy is something which is for you. I would say this is the right time to join Unacademy because Unacademy में अभी इस समय 25% का डिस्काउंट चल रहा है। साथ ही साथ आपके एग्जामिनेशन में सिर्फ 6 महीने का ही सफर जो है वो बचा हुआ है। तो करना क्या है सर एंड मैम, आपको जाना है और अभी अनअकैडमी के पोर्टल पर जाकर एक कोड जो है वो अप्लाई करना है। जैसे ही आप ये कोड अप्लाई करोगे, that is bar live, you will get to see 25% का डिस्काउंट और उसके ऊपर जितना भी मैक्सिमम है वो आपको इस कोड पे देखने को मिलेगा। अब इसके अलावा these are the batches which are already live. 29th मई से आपका संकल्प बैच ज्वाइन हो चुका है, लाइव हो चुका है। इसके अलावा लॉ प्रॉस्पेक्ट बैच जो है ये जून 13th यानी कि आज से ये शुरू हो रहा है। आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ ये कोड यूज करना है, that is bar live, and get yourself registered with Unacademy. At the same time, I would like to highlight this program of Unacademy, जहां पर अनअकैडमी ये कहता है कि आपने अगर एक बार अनअकैडमी के साथ जुड़ गए, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले लिया, उसके बाद, उसके बाद सर एंड मैम जैसे ही आपने कोर्स परचेज किया, आपको 300 आवर्स की क्लासेस करनी है मिनिमम। 300 घंटे की पढ़ाई, 300 घंटे की पढ़ाई आराम से, अगर आप 5-5 घंटे 2 महीने भी पढ़ते हो आराम से आपके 300 घंटे हो गए। मैं मिनिमम लेके चल रहा हूं, बेयर मिनिमम। अब ये 300 घंटे की पढ़ाई अगर आपने की और इसके साथ 10 टेस्ट दे दिए, 10 टेस्ट, तो सर एंड मैम अनअकैडमी आपको, अ, Unacademy CLAT अश्योर प्रोग्राम में रजिस्टर कर लेगा। ये प्रोग्राम क्या है कि अगर आपका एग्जामिनेशन खुदा ना खास्ता नहीं निकलता है, जो कि हमको पता है निकल जाएगा कि अगर आपने इतनी पढ़ाई मिनिमम की है, बट उसके बावजूद अगर आपका डिजायर्ड रैंक नहीं आता है तो अनअकैडमी आपको एक साल का सब्सक्रिप्शन, एक साल का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट देगा, ताकि जो 50-60 हजार रुपए का कोर्स है वो आप एक साल के लिए फ्री लीजिए, बट आप पढ़िए। एंड वी वांट कि आपको अश्योरिटी के साथ इस एनएलयू में जिसमें भी आपका ड्रीम है वहां तक पहुंचाया जाए। समझ में आ गया? सो आई वुड सजेस्ट अभी जाइए, बिना किसी टेंशन के जाकर आप इस कोड की मदद से अपने आप को रजिस्टर कर सकते हो। And let's meet soon in the plus classes. With this I am signing off. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।